गाइस बात करतें USA के election के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे कि USA का election किस तरीके से काम करता है मतलब किस तरीके से vote डाला जाता है और किस तरीके से वो लोग अपना president चुनते हैं इसका जो पूरा process है वो इंडियन election से एकदम difference है अगर हम बात करें हम Google पे टाइप करतें USA election 2020 live तो आपको कई सारी categories देखने को मिलेगी जैसे कि एक column आजाएगा president के लिए एक आजाएगा senate के लिए एक आजाएगा house के लिए सकते municipality वगारा type के municipal corporation के और कुछ लोग जो गाओ में रहते हैं वो पज्जाएगा चुनते हैं और कुछ लोग जो eligible voters होते हैं कि वो राजय सबाब में भी वोट कर सकते हैं तो आप यही समझ सकते हैं कि ऐसी यह सारी processes एक साथ होती USA election में मतलब वो लो एक साथ 3 वोट डालते है ऐसा भी देखने को मिलते है कि कुछ voters जो एक साथ 3 वोट तीन अलग अलग पार्टी को भी वोट डालते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं कि USA का प्रेजिडेंट कैसे चुना जाता है आपने दो टम्स सुनेंगे राड स्टेट और ब्लू स्टेट राड स्टेट और अगर मान लीजिए इस कैलिफोरिया में जो बाइडन को वोट मिले 50.0001% और डोनाल ट्रम्प को वोट मिले 49.999% भली डिफ्रेंस जो है वह 0.1% का कुछ डिफ्रेंस रहा हूं या फिर हम कहते हैं एक परसेंट के डिफ्रेंस रहा हूं फिर वह कभी यह नहीं बोला जाएग कि डोनाल ट्रम्प एक परसेंट से हारा या फिर जो बाइडन एक परसेंट से जीता कौन जीता तो वह यह नहीं बोले का जो बाइडन 51% से वोट जीता वह कहेंगे जो बाइडन की तरफ पूरा 100% सपोर्ट जाहे यह होता है यही रीजन होता है कि जो डेमोक्रेटिक और र जीत है तो आपकी जीत होगी तो आप पूरे 100% के माले और अगर आप 1% से भी हार गए तो आप 0% मतलब आपको फिर कुछ भी नहीं मिलेगा तो यही रीजन होता है कि जो कैलिफोर्निया या फिर हम कहें जितने भी कोस्ट्यल से होते हैं वो हमेशे डेमोक्रेट के लिए र करते हैं इसन होता है कि बहुत से जो डेमोक्रेट के स्टेट से होते हैं उसमें रिपब्लिकन अपना प्रचार करना के बारे भी नहीं सूचते क्योंकि एची तरह पता है कि हमारा वोटर जब है नी तो हमें वोट देगा कौन अगर माल लीजिए हम कल को एक परसेंट से भी देगा फ्रचार्व चीद भी लिहा उसके बाद भी हुख लिटल 55 है लेक्टोरल्स कैलिफॉर्निया के वह सिर्फ जो बाइड़न की लिए वोट करें जो बाइडनकी लिए ही जाया कि बंगाल में एक ढूर में नई लेटरी बीजे पी ने बंगा तेगा प्यो प्लिटिकल लेकिन ऐसा नहीं होता इंडिया में पर सीट्स के हिसाफ से पूरा कैलकुलेशन आपको क्रसंट किया जाता। अगर मालीच डोनाल ट्रम ने कैलिफोर्निया की 25 स्केट जीती या फिर जो बाइडन ने तीस जीती तो पच्चेस और तीस के बीच में नहीं वो टोटल पच्पन जो बाइडन के नाम ही होंगी। आपने बहुत से टम सुनेंगे स्टूइंग इस्टेट्स 12 से 14 इस्टेट्स जो अते जो कभी कभा स्टूइंग शो करते जैसे इस ऐलक्षन में चार इस्टेट्स ही जनोंने स्टूइंग शो किया था। अब जो states थी वो ये थी कुछ निवाडा, जॉर्जिया, अरिजोना, पैंसेवेलिया अब इन states की value आप वो ही समय सकते हैं जो मद्देप्रदेश राजिसा ये 36 गड़की मतलब EJP और Congress ये states किसके साथ चले जाए किसी को नहीं कह सकते उसी तरह ये चार states किसके साथ चले जाए वो किसी कोई नहीं कह सकता इस election में क्योंकि 90% voting होने के बाद, मतलब 90% की voting count होने के बाद भी ये decide ये clear नहीं हो पा रहा था कि कौन जीत रहा है, जो margin था वो इत्ता कम था ये इसका reason ये भी है कि इधर इस areas में democratic और republicans दोनों की equal value है, मतलब उन दोनों voters सी equal value है यही reason होता है कि इन swing students में सबसे जादा प्रचार होता है क्योंकि जो बीच के voters होता है या हमका silent voters उन सबको खीचने की बात आती है Republicans का जो अच्छा-कासा vote bank है वो rural population में होता है, अच्छा hold और जो Democrats होते हैं उनका urban में होता है अब Senate जो होते है, USA के अंडे total 100 Senate है, जिसमें 2 Senate हर एक state को मिले क्योंकि 50 states है जैसे के election की काफी कमिया है जो हम Indian election से compare करते हैं लेकिन कुछ ऐसे points है जो मुझे अच्छे लगे कि आवे USA election में यह चीज़े बहतर है Indian election के मुकाबले USA के election और Indian election में जो सबसे बड़ा difference है वो यह है कि USA में आदमी अपना head of a state मतलब अपना president खुद चुन सकता है लेकिन हम इंडिया में बहुत से लोग कहें कि हमने तो मुदी जी को जिता आया फिर हमने अपने prime minister को चुना लेकिन ऐसा नहीं होता है लोग अपना prime minister नहीं चुन सकते अब जैसे कि Indian election की बात करें तो Indian election में हमारे जो prime minister है वो उसकी constituency बनारस थी वो वारन ऐसी से खड़े होते नरेंद्र मोदी और तो जो सौभागे था अपने prime minister को vote देने का वो सिर्फ और सिर्फ वनारस के लोगों के हाथ में था लेकिन अगर हम अपनी बात करें तो हम लोग सिर्फ और सिर्फ MP चुनते हैं member of parliament फिर member of parliament जिस party के सबसे यादा चुनने रह रहा यह कोई New York में, Texas में, Arizona में, Georgia में या फिर वो रह रहा इंडियाना में सब में एक चीच common होती है कि हर जगे का आदमी Trump या Biden किसको vote करना चाहता है वो चुन सकता है लेकिन इसके defect देखने को भी मिलता है कि कई बार अगर माली जी Trump जिन इसकेस में जीता उन इसकेस मे वो हा रहा तो ओधर काफी margin से आ रहा हो तो obviously Trump के पाफ ज्यादा Electorals किया वो ज्यादा जीत गया ज्यादा Electorals मिलके जिसकी वज़े से वो जीत गया लेकिन अगर हम vote की बात करते हो तो कई बार यह देखने को मिलता है कम होने के पाफ भी जीत जाते है या vote ज्यादा होने के बात भी हार जाते है यही रिजन था कि 2016 में Hillary Clinton जिनके 30 लाग वोट ज्यादा थे Donald Trump से वो 30 लाग वोट ज्यादा होने के बावजूद भी हार गया और Donald Trump 30 लाग वोट कम होने के बावजूद भी जीत गया बड़ा point है जो मुझे अच्छा लगए US election का कि US election में बाय कि US election में अगर मान लीजिए या तो आप Trump को वोट देते हैं या आप Biden को वोट देते हैं अब Indian election की अगर हम बात करें अब जैसे कि हमने मद्य प्रदेश में देखा तो कई सारे घोटाले खुलते का या फिर जो government उनके failure सामने आने लगे जिसकी वज़े से लोगों ने decide कि हमें government change करन government बनाई लेकिन बीजेपी में एक बार वो था कि किसी भी तरीके से वो सरकार बना लेते तोर मडोर की जो राजनी थी होती है कि इस जोती राव से आदित संद्या को खीच लिया और कुछ निताओं को खीच लिया जिसकी वज़े से बीजेपी ने अपनी government फिर से फॉर्म कर अब जो सबसे बड़ा reason है कि हम सुनते हैं कि अब Nevada जिसमें शाइस से 50,000 वोट काउंट किके गए थे कई सारे लोगों ने criticize किया कि सिर्फ 50,000 वोट को count करने में 6 दिन को लगा दिये तो एक जो सबसे बड़ा reason है कि हमारे जो एक ऐसा institution है election commission of India जो पूरे देश में conduct करता है लेकिन USA के अंदर ये है कि 50 states के अंदर election कराने के लिए या voting कराने के लिए 50 अलग-अलग institution है हर state का अपना एक independent election commission कह सकते हैं और जो सबसे बड़ा difference है USA में एक लोग कहते है by party system जो हमारे आए multi party system लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हमारे भी एक तरीके से by party system ही है अलग-भग क्योंकि उधर सिर्फ दो party होती है Republican और Democratic red और blue बोलते हैं इसलिए बोलती क्योंकि जब color TV आये था तो यह दो color असानी से distinguish किये जा सकते थे इसलिए उन्होंने red और blue को आज भी red और blue ही follow करते हैं लेकिन इंडिया की बात करें तो इंडिया में भी आज भी दो parties ही होती है एक जो power में आती है और एक जो opposition में आती है हमारे multi party system है कि कोई भी अपनी party बना के खड़ा हो सकता है election contest कर सकता है लेकिन जो दूसरी सबसे बड़ी बात ये भी देखने को मिलती है कि end में हमें ये भी देखने को मिलता है कि जो political parties, multi parties होती है वो भी या तो this side चली जाती है यो उस side चली जाती है अब जैसे कि मैंने आपको बता थे कि USA के election में democratic के regions पे republicans कभी नहीं जाते रिजन पे democratic कभी नहीं जानते क्योंकि वो अच्छी तर जानते वोट पे हैं लेकिन इंडिया के अंदर हर एक नेता हर एक constituency पे अपना प्रचार करता है ये करने के लिए कि क्या पता वो जीच जाए क्योंकि हमारे electorals के basis पे counting नहीं होती है कि अगर electoral जैसे system हमारे होता तो फिर ये clear है कि एक तो हमारे multiparty system पे वो काम भी नहीं कर सकता ढंक से और ये भी देखने को मिलता कि बहुत से regions जो है जहापे BJP बहुत weak है जैसे कि हम south india की बात करें तो south indian के कई states में BJP एक seat भी नहीं निकाल पाती है तो अगर हम बात करें कुछ ऐसे regional constituencies है जैसे बंगाल का example ले लिए और फिर ऐसे कई states है जहापे दूसरा vote bank बहुत मजबूती से खड़ा रहता है जो एक-दो seats निकलती भी है वो भी counting में नहीं आती तो यह एक बहुत बड़ा defect हो सकता था अब USA के अंदर ऐसे 538 electorals होते है जिसमें 270 जिसके आगा है वो जीत गया अब हम देखते है कि house of representative या बाकी चीजों में तो ट्रंप अभी भी आ गया और ट्रंप जीत रहा है लेकिन जो बाइडन प्रेजिटेंट में आगे बन गया मतलब प्रेजिटेंट अल्मोथ उसे डेकलेर कर दिया गया है तो जो रीजन आता है वो यह है आप ऐसे समझ सकते हैं आम भाशा में कि नरेंद मोधी चुनाव लड़े थे प्रधान मंत्री का और प्रधान मंत्री और राज प्रेजिटेंट को एक वोट दिया जाता है मतलब अमेरिका के एलेक्शन के एक अच्छा पॉर्ण कह सकते हो कि अगर हर एक कॉंस्टिटेंसी के आदमी को यह चोईस दे जाए कि आप मोधी को प्राइम मिनिस्टर बनाना चाते हो या राहूल कांदी को क्योंकि यह देखने जो है आपका जो एरिया है या फिर आप जिस कम्यूनिटी को ब्लेंग करते हो वो लोग कभी प्राइम मिनिस्टर को वोट नहीं देते तरीके का नेगलेक्शन देखने को मिलता है एक बहुत अच्छा प्रोपोश्चन साइलेंट वोटर्स का देखने को मिला है यह मैं इसल ली कह रहा हूँ क्यों कि डोनाल ट्राम्प और जो बाइडन के बीच में आज भी जो बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है तो मैं होप करता हूँ आप लोग समझ गया हूँ कि USA के इलेक्शन और इंडियन इलेक्शन से हमने कंपेर करते हैं कि USA के इलेक्शन कैसे वर करता है USA का और आप लोग कैसे चुनते हैं एक USA का प्रेजिडेंट